नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो का स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही बड़ी खबर के साथ। बिहार में चल रही नियोजन प्रक्रिया में एक नया अर्चन, नया मोड़ देखने को मिल रहा है। वैसे तो बिहार शिक्षक बहाली में पहले से ही बहुत सारा अड़चन लगते आया है, न जाने कितना अड़चन, कभी दिसंबर सीटेट का मामला तो कभी एन का मामला, और न जाने कितना एलपीए दाखिल हुआ, कितना खारिज हुआ केस। लेकिन किसी तरह बिहार सरकार ने अभी तक काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट कर प्रथम चरण खत्म कर ली है। लेकिन बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती है। अब जो अगस्त में होने वाली काउंसलिंग प्रक्रिया है, उससे पहले कुछ अभ्यर्थियों ने अपनी मांग एक अलग तरीके से रखने की कोशिश की है। इसमें बात यह देखने को मिल रही है कि बिहार बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड का मामला सामने आया है। सीबीएसई बोर्ड से पास अभ्यर्थी अभ्यर्थियों को पता है आपको कि कितना मार्क्स मिलता है। अगर अच्छा मार्क्स आया है तो 99 परसेंट, नाइन्टी एट परसेंट, अगर बहुत कम आया है तो 80 परसेंट, एटलीस्ट 85, 90 बहुत कम या नीचे से ज़्यादा होता है। लेकिन अगर आप बिहार बोर्ड से एकेडमिक परीक्षा पास किए हैं, मैट्रिक, इंटर, अगर आप 80 परसेंट भी लाए हैं तो आपको टॉप लिस्ट में रखा जाता है, आप का मार्क सराहनीय होता है। यही बात मुद्दा अभ्यर्थियों ने अपनी आवाज़ को उजागर करने की कोशिश की है कि अगर हमारी कम मेरिट बन रही है तो हम बिहार बोर्ड से पास अभ्यर्थी हैं, हमको कुछ न कुछ अलग से वेटेज अंक मिलाकर हमको नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल कर लिया जाए, जिससे कि हमको बिना किसी रुकावट की बहाली हो सके। अन्यथा यह 80 परसेंट, नाइन्टी परसेंट और 85 percent, above seventy percent C B S E वाले स्टूडेंट ने सारा सीट सीट कैप्चर कर हम लोगों को नीचे कर दिया है, जिससे कि हम लोगों को बहाली प्रक्रिया में आ, कम चांस देखने को मिल रही है। बिहार बोर्ड से पास अभ्यर्थियों को अभी तो कुछ कुछ का फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी टू परसेंट, लेकिन बहुत ऐसे अभ्यर्थी भी है जिसका forty five percent, fifty percent के बीच में है, उसका क्या होगा अगर यह सीबीएसई वाले आगे रहे तो। इसी को लेकर बिहार के स्टूडेंट ने BSEB से BSEB से मतलब बिहार बोर्ड से पास अभ्यर्थियों ने अपना एक केस दायर करने जा रहा है कोर्ट में। यह भी बात देखने को मिल रही है कि एनआईएस से पास अभ्यर्थियों ने जो अपनी प्रशिक्षण की है, ट्रेनिंग की है, उसको भी बहुत कम मार्क्स मिला है।
सारे अभ्यर्थी एक साथ एकजुट मिलाकर, कुल मिलाकर BSc BSEB versus CBSE पर केस करने जा रहे हैं। अब देखिए, अभी तक तो केस दायर नहीं हुआ है। अब आपसे यह सवाल है कि क्या आप इससे सहमत हैं? अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर जवाब दें, अगर नहीं तो भी कमेंट बॉक्स में जवाब दें। इस पर, इसके ऊपर मैं और भी वीडियो लेकर आऊँगा। चलिए वीडियो करते हैं समाप्त। आगे बढ़ने से पहले आप Telegram channel से जुड़ जाइए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.